वेल्लो एवरीवन वेल्कम बैक टू माइ चैनल कैसे हैं आप सब तो आज में आप सब के साथ में शेयर करूंगी करेजी मसारा बनाने की बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी और साथ ही इसे साफ करने का तरीका भी बताऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी किए पानी में जैका तो अब हैमें करेज जी को वाँश करना है इसे कि इसमें जो इसमेल होती है वह निकल जाएं सास्य हो बलड होता है वह भी निकल जाएगा तो इसकी लिए आपको लेना नब्रणा बड़ासे और इसमें मैं डालेंगे चार से पांश कपानी make को अ कि इस और इसके बाद हम इसमें ये कलेजी डाल देंगे और इसे एक बार मिला देंगे और आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो चेंज होने लगा है और अब हम इसे पंदा मिनिट के लिए एते ही छोड़ देंगे जिससे की सारी गंदگी निकल जाएगी और ये देखें jobbar पंदा मिनिट बाद आप देख सकते हैं पाने का जो कलर है वो कुदना गंदा हो गया है और करेजी जो है वो एकदम साफ हो गई है यह देखें आप मैं आपको पास से भी दिखाती हूँ अब हमें एक बाउल लेना है इसके उपर हमें एक छनी रख देंगे और करेजी को हमें छान लेना है इसे चानकर इसका पानी सारा निकाल दीजिए इसके बाद हम इसे 4-5 पानी से दोल देंगे क्योंकि इसमें जो निम्बू की खटा से वो निकल जाएगी अब हमें लेना है कुछ पाउडर मिसाले तो यहां में ले रही हूँ 1 टेबल स्पून जीरा जीरा मैंने क्रश करके लिए हैं आप चाहें जो इसका पाउडर भी ले सकते हैं हाफ टेबल स्पून में यहां पर लोगी लालमिश पाउडर हाफ टेबल स्पून में आप लोगी हल्दी का पाउडर हाफ टिबल स्पून हम लेंगे यहाँ पर कारी मिर्ची का पाउडर और इसकी बाद में यहाँ पर लूँगी वन टिबल स्पून नमक आप यहाँ पर टेश्ट के कॉर्डिंग भी ले सकते हैं जितना आप खाते हूं वन टेवाइ स्पून में आप लोगी कश्मीरी लान मिर्ज इसका बहुत इच्छा कलर आता है और यहाँ पर में लोगी आप दो टी स्पून भरके धनिया का पाउडर धनिया की क्वाणिटी आपको ज्यादा रखनी है दो तेज पत्ते ले लेंगे एक ते डिएड़ इंच बड़ी लाइची और एक बादियान फूल अब हमें एक प्रेशर कुकर लेना है और इसमें हम यह कलेजी डाल देंगे कलेजी को मैंने दो से तीन पाने से अची तरह से धुल लिया था अब हम इसमें एक खड़े मसाले डाल देंगे पाउडर मसाले डाल देंगे दो टीबल स्पून भरके हम यहाँ पिल देंगे लेसन अदरक का पेश्ट और एक मीडियम साइस की प्यास को मैंने रफ़ली चॉब कर लिया है इसे भी हम उसमें डाल देंगे अब मैं इसमें डालूँगी एक कप ऑल-ईल यहार मैंने शर्षो क T恤 एल लिया है और एक कप मैं इसमें डालूँगी पानी पानी ज्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि करेजी अल्रेडी पानी छोड़ती है इसे मिक्स कर दें बहुत ही असान तरीका में आपको बतारी हूं करेजी बनाने का अब हम प्रेशर कोकर का रखकन बंद कर देंगे और इसे गैस पर रख देंगे अब हम इसे 15-20 मिनट के लिए कुक कर लेंगे जिससे की कलेजी सॉफ्ट हो जाए और 15 मिनट बाद हम इसे चेक कर लेते हैं कलेजी अमारी पकिया नहीं और यह देखें यहां पर कलेजी जो है वह अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है लेकिन इसमें काफी पानी छोड़ दिया है तो अब हम पानी को जला लेते हैं गैस की फ्लेम आप हाई रखिए और हाई फ्लेम पर इसे चलाते हुए इसे बूनिएगा और यह देखें कलेजी में पानी कम हो गया है तो इसलिए अभी हम इसे और बूनना है गैस की फ्लेम हाई रखिए अब हम इसमें डालेंगे वन डिबल स्पून गरा मसाला पौडर इसे डालने के बार मिला दे और यहां पर गलेजी पके तियार हो चुकी है अब हम गैस की फ्लेम को बन कर देंगे और यह देखें करेजी आपके तयार है मैं आपको दिखाती हूं यह कितनी सॉफ्ट बनी है यह देखिए मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूं यह देखें करेजी अंदर तक सॉफ्ट हो गई है गब हम इसे सर्फ कर लेते हैं तो इसे सर्विंग प्लेट में एक सर्फ कर लें इसके बाद हम इसे हरी मीचोल से गानिश कर देंगे जिससे की देखने में तो अट्याप्टिंग लगेगा आप चाहें तो हरी दन्या के पत्तों से भी इसे गानिश कर सकते हैं तो देखा फ्रेंड्स आपने यह तरीका कितना आसान था तो एक बार आप मेरी तरीके से अब बार आई ओ तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले जिससे की मेरे आने वाले वीडियो का नौटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में एक नए रैस्पी के साथ अब तक लिबाय थैंक्स फर वाचिंग